नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर संदीप दोस्तों हाजिरूं आपके सामने अपनी नहीं वीडियो के साथ तो दोस्तों आज का जो ये हमारा नुस्का है ये धात के लिए बहुत ही लाजवाब नुस्का है धात के मरीजों पे इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट है दोस्तों इस नुस्के में हमारी तीन चीज़ें यूज होंगी तीन चीज़े तो क्या दोस्तों दो चीज़ें यूज होंगी मगर वो बनी तीन तरीकों से होगी तो इसमें दोस्तों ये कुज्जा है और ये लिप्टिस के पत्ते हैं और ये है नीला थोथा इसे नीला थोथा बोलते हैं तो ये नीले थोथे का हमें कुष्टा तयार करना है और दूसरी चीज इसमें डलेगी बंग भसम भांग के पाउडर से जो तयार होगी भांग के पाउडर की चुट्कियां दे दे के जो बंग भसम तयार होगी वो बंग भसम इस नुस्के में डलेगी और तीसरी चीज भी दोस्तों बंग भसम ही है मगर वो बंग भसम लाजवन्ती के लुगदे में लाजवन्ती जो होती है उसके लुगदे में तयार कियी बंग भसम पांच ग्राम और पांच ग्राम भांग में तयार कियी बंग भसम और 5 ग्राम ये निला थोथा तो अब निला थोथा का ये कुष्ता मैं बना रहा हुँ अपने एक भाई के लिए मेरे बिहार वाले भाई हैं तो काफी परेशान हैं वो धात से और उनके लिए स्पेशल मैं आज ये कुष्ता बना रहा हुँ मेरे पास ज्यादा टाइम भी नहीं है अब कल तक मुझे इसकी खरल भी करनी है और भसं भी आज मुझे तयार करनी है अब इस कुझे को मैं गिल हिकमत नहीं करूँगा इसे उपर से तार से बंधूँगा और साइडों में इसके आटा लगाऊंगा इसके उपर मिट्टी की ग मेरा फार्मूला है मुझे मेरे बजूर्ग ने सिखाया था मेरे गुरू ने मेरे उस्ताद ने मुझे सिखाया था तो यह बहुत ही नंबर वन का फार्मूला है काफी मरीजों को मैंने खिलाया अब मेरे पास यह नुसका नहीं था खतम और खता काफी टाइम से और मैंने का अपने मरीजों के लिए तो उनका भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिला अब यह स्पेशल मैं अपना पुराना नुष्का तयार कर रहा हूं जो मुझे सूपर रिजल्ट देगा सूपर रिजल्ट वाला यह फर्मूला तो अब दोस्तों इस पे मैंने यह धकन लगा दिया है अब इस पे मैं चारों तरफ तारल पेटूंगा और साइडों में इसके गून्था हुआ आटा लगाऊंगा और उसके बाद मैं इसे आग में रखूंग और या अगर आप इसे ड्रेक्ट कोईले जो होते हैं कोईले उन कोईलों को आग लगा के उनके बीच में यह कुझे में डाले बिना ही लिप्तिस के पत्तों में उपर पनी लपेट दें या सूती कपड़ा लपेट दें तो उस तरीके से भी आप यह तयार कर सकते हैं तो द नीला या पीला कलर रह जाता है तो वो कुछता हमारा कच्चा है तो दोस्तों ठीक है मैं अगला इस टैप अब कुछ देर बाद दिखाऊंगा तो अब मुझे वीडियो रोकने पड़ेगी धन्यवाद